जन सुनवाई में अधिकारियों के लापरवाही का एक बड़ा मामला सामने आये हैं जिसमें एक किसान ने जन सुनवाई में शिकायत करते हुए कहा कि वो अपने जीवित होने का प्रमाण लेकर दरदर भटकने को मजबूर है जिम्मेदार अधिकारियों ने उसे म्रत घोशित कर दिया है जिसकी वज़े से उसे पीएम किसान सम्मान नीदी का लाब नहीं मिल पा रहा है मामला डिंडोरी का है जहां भाजी टोला निवासी कीरस सिंग ने बताया कि वो वीगत 18 महीने से अपने जीवित होने का प्रमाण दे रहा है लेकिन जिले के जिम्मेदार अधिकारियों ने अब तक इस पर कोई भी कारिवाही नहीं की है इन जिम्मेदार अधिकारियों ने उसे म्रत घोशित कर दिया था जिसकी वज़े से उसे किसान सम्मान नीदी का लाब नहीं मिल पा रहा है उसने चार बार कलेक्टर की जन सुनवाई सही सीम हेलप लाइन में शिकायत दर्च करा दी थी लेकिन अब तक इन शिकायतों का समाधान नहीं हो पाया लिहाजा वो सिस्टम से परिशान होकर अब इक्छा मृत्यू की मांग कर रहा है पी-अम सम्मान किसान सम्मान नीदी में, में 18e महाहस म gravity हो कर जीए इसलिए कलेक्टर महोदे से अब अपना इक्छा मित्तू का अवेदन लेकी आया हूँ कि मुझे मरने की अन्मति दे दीजिए क्योंकि 18 माह से में में तक हूँ और कलेक्टरेड आते याते मेरे पास इतना समस्या हो गए कि आने के लिए गाड़ी का किराया भी नहीं इसलिए मैं कलेक्टर महोदे पास आया था कि मेरो को स्वेम अपने इक्छा से यहीं मरने की अनुमती दे दे या रजे लोकिटिव डाट हमें सुमर में ऐसे रहेंगे क्या फिलकुल रहेंगे अगर पापा जैसी सही प्लाइनिंग की तो जैसे की मेरे पापा ने इन्वेस्ट किया एलाइसी के जीवन अक्षे में जो दे रहा है इमीडियेट और गैरंटिड एन्यूटी एट रेगुलर पर हमें तो इस एज तक वेट करना पड़ेगा ना भिलकुल ने हमने तो अभी इन्वेस्ट किया है एलाइसी के न्यू जीवन शांती में जो हमें देगा डिफर्ड अन्यूटी मतलब कुछ साल बात से रेगुलर इंकम आईसी एलाइसी एलाइसी के एन्यूटी प्लान्स और नियमित इंकम पाने में फ्लेक्सिबिलिटी भी एलाइसी हर पल आपके साथ वो खबरें जो आपके काम की है वो खबरें जो आपके लिए जरूरी है हर आम और खास से चुड़े मसले हर मसले का सटीक विश्लेश हम करते हैं सट्यका अनवेशा तखल नियूज आपके हख में आप देख रहे हैं तखल नियूज